आज हम बनाने वाले है वारली पेंटीन सबसे पहले हम एक बॉर्डर बनाते हैं बॉर्डर का जो डिस्टंस है चार ओर से सेम होना चाहिए फेपर के ले आउट के हिसाब से फ्री हेंड डॉप करना है यहाँ पर हम एक डिजाइन बनाते हैं ऐसे जिग जाग करते हैं और वापस और एक उसके साइट से ड्रॉ करते हैं हम हमारे मन पसंद भी ड्रॉ कर सकते हैं तो यहाँ पर हम यह ड्रॉ कर लिया है इसके यह बूरा हो गया है बॉलर यहाँ पर हम छोटी छोटी लाइन्स डिजाइन के सोरुप में ड्रॉ करते हैं चारोर से ड्रॉव कर लिया है डर्डश ड्र्श करते हैं सिर्डश ड्रॉव कर लिया है जो मारि नीचे जो ठीडम बनाई है उस पर भी ऐस टाइप से सब कर द करें ड्रॉख यह कर दो और उस और यहां पर उसके अंदर दो दो लाइन करते हुए पूरा डिजाइन बना लेंगी इसलिए ड्रॉआ करें कि पुछ मिस्टेक हो जाए तो हम उस पर एक करेक्शन कर सकते हैं इसलिए कोई भी वार्ली आर्ट पहले पेंसिल से ड्रॉआ करना है उसके बाद मन चहां कलर कॉंबिनेशन में हम बना सकते हैं और यहां पर हम एक सीडी ड्रॉआ करते हैं बाद में इसके अंदर और डिजाइन बना लेंगी यहां पर हम एक प्लांट बनाते हैं और यहां पर एक फ्लावर से इस टाप से डॉट डॉट कर लिया यह उसकी पत्तिया है जो लीफ है उसका शेव दो दो करते हैं ड्राव करना है और पूरा ड्राइंग बहुत हलके हाथ से ड्राव करना है अब यहां आप वारली आट का एक फिगर ड्राव करेंगे जो खेत में काम कर रही है इस टाइप से तेहां पे एक अनाज इस टोपने में डाल रहा है यहां पर हम एक और एक वार्लिवार्ट का फिगर ड्रॉआ करेंगी जो रस्ते से जा रहा है यह खेत वाला सी है ऐसा हम दिखाने वाला है यहां पर बंपटी शेफ बंपटी शेफ ऐसे कर्व करते भी खेती दिखाने वाले ह और दाह में से पकाट ऑए हैं, पूरा। सी पैते हैं रही पौधा बना लेता है इस थाउड से देहान से बनाना है टहार को प्काट देशा नो हुआ है। यह और diyट लैट लख लख कराको अब छोगा मारू यह क्दूर अब दूस्री साइप में हम एक घर बनाते हैं। नाजर की आंगन में भी हम अलग से कुछ चीज़ ड्रॉड गर सकते हैं मल परसंत तो इन्हां पे दो दू डू डॉड राइन डॉड कर लेते हैं जो च्छा थे उसका डेजाइन इस ट्रॉड शेव करते हैं, थोड़ा सा अलग कर लेता हैं इस टाइप से लाइंस डॉग करना है दो दो इसे भी थोड़ा डिटेल कर लेते हैं slanting लाइंस डॉग करके तिरची तिरची इस टाइप से पूरा कम्पलीट कर लेने पा है यहां पर हम खिर्की ड्राइब करती है जो विंडो रहेगा इसके अंदर भी हम डिजाइन करना लेती है तो हमारा मन पसंद डिजाइन भी हम इसमें आड़ करना चाहिए सेम एज अज इज नहीं भी कोपी किया तो चलता है और लाइट लाइट ड्राइट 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 बाद में तो हम इसके उपर हमारा मन पसंद मिडियम से कर सकते हैं यह हो गया है कंप्लीट अब हहां पर हम एक नारियर का बड़ा सा प्रेड ड्राइब करने माले है यहां पर जूंतना है उसके अंदर भी हम ऐसी डिजाइन बना लेंगे और यहां पर हम कुछ पत्तर ड्वा कर लेते हैं और कानी भी दिखाने वाले हैं यहां पर एक वाले आट वाला फिगर बना आते हैं जो की नारियल तोड़ रहा है और उसके हाथ में एक बड़ा सी लगड़ी है ऐसा दिखाएंगे और इंचे एक टिगर ट्रॉआ करेंगे जो की नारियल को उठा रहा है जमें से तो यहां पर ऐसे डाइस डाइस करना है कि यह फिगर इस टाइब से ड्रओ कर लेना है कर करना है पैर बना लेते हैं और सामने से हाथ ड्रॉआ कर लेंगे है और जाने के बार नारियल के पेड़ के उपर हम एक घोसला बना लेते हैं और उसके उपर एक बर्ड बेठा है ऐसा भी हम ड्रौ गनेगे ट्रॉख में पानी है जो डैश डैश कर ते वे इसे हम बना लेगी एक ही प्लो में होना चाहिए यह डौ हो गया यहां पर एक प्लांट डौ करते है उसकी लीड बना लेगी वीडियो पे पहले बार है तो वीडियो को भी सबस्क्राइब करके रखें जिससे आने वाले नहीं नहीं वीडियो भी आप देख सकते हैं यहांपर हम कुछ नदी के किनार पर घास डौ कर लेते हैं तो इस टैप से डौ करना है घास हो गया यहां पर नदी किनार के हम कुछ पत्तर भी ट्वा कर लेंगे यहां पर एक वर्ली आट वला फिगर जो पानी ले जा रही ही ऐसा भी खाते है तो ट्रांडल से वाइंड करना है इसके पैर बना लेना है घड़े को पकड़ कर रखे ऐसा एक हाँ यहां पर बीए एक प्रिगा ड्रा एक है जिसके सर्थे ऊपर कुछ सामा है इस प्रेट से क्योंगा यहां पर एक मोर ड्रां इतर्म कर देने जो पीछी की वर्थे लिगर नीका है यह सब ड्रौब हो जाने के बाद नीचे का पाट यहाँ पे हम कुछ और गास ड्रौर लेगे कर अँपर के साइड में हम कुछ बर्ड ड्रौ perpet कर लेंगे यहाँ पे एक सुर्ये ड्रौख करना ही संबर करना है और वह भी डिज़ाइन है बर्ड बना लेंगी और भी हमें कुछ बादल बनाना है तो हम हमारा इमाजिनेशन एड़ कर सकते हैं यह पूरा कम्प्रीट हो गया ब्लैक स्केच पेंट से हम सुन्दर सा पूरे ड्राइंग को आउटलाइन कर लेंगे यह आज का जो वर्ली आर्ट हैं हम भी ब्लैक स्केच पेंट से बनाने वाले हैं पूरा बन जाने के बाद इसे हम इरेज़र से इरेज़ कर लेंगे बड़ा ही आसान और सुन्दर सा वर्ली आर्ट पेंटिंग हैं आप इसे और शेग बढे त्राइ परिए आपको अर्ली पेंटिंग कैसा लगा है कमेंट्स करके बता सकते हैं थैंक यू